नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel glance academy पे। हम लोग इसमें आज दोस्तों डिस्कशन करेंगे CTET का प्राइमरी लेवल का पेपर फर्स्ट, और उसमें भी हम लैंग्वेज टू के अंतर्गत हिंदी को सॉल्व करेंगे। हमने इससे पहले पेडागॉजी, इन्वायरमेंट और लैंग्वेज के और मैथ के जो क्वेश्चन है उसकी वीडियो डाल दी है, और साथ ही साथ हमने पेपर सेकंड के भी सभी वीडियो को अपलोड कर दिया है, आप जाके देख सकते हैं। और हम शुरू करेंगे इस पेपर में लैंग्वेज टू के अंतर्गत हिंदी। चलिए हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 121 से 128 के लिए पैराग्राफ पढ़ के। तो इसमें पैराग्राफ तो हम अभी सामान्यतः नहीं पढ़ेंगे, आपके पास पेपर है तो आप देख सकते हैं। और ये जो सेट नंबर है वो जे नंबर है, अगर आपका जे है तो सेम क्वेश्चन होंगे, और अगर कोई दूसरा सेट है तो आप उसके क्वेश्चन के सीक्वेंस को अरेंज करके आप आंसर देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 121 से। तो देखिए पैराग्राफ के अकॉर्डिंग पूछा जा रहा है, सीखने की प्रक्रिया में पुनरावृत्ति का महत्व होता है क्योंकि पढ़ने में कुशलता प्राप्त होती है। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 122 की हम बात करते हैं, पुस्तक चुनते समय कम महत्वपूर्ण क्या होना चाहिए? तो इसका हो जाएगा सही जवाब थर्ड, कीमत। कीमत की जो है कि जो महत्वपूर्णता होती है वो कम होती है सबसे। क्वेश्चन नंबर 123 की बात करेंगे, छोटे बच्चों में छोटे, ये जो छोटे हैं वो क्या बता रहा है, वो एक तरीके से गुण बता रहा है कि बच्चे छोटे हैं या बड़े, इसलिए 123 का चार हो जाएगा गुणवाचक। क्वेश्चन नंबर 124 की हम बात करेंगे, पुनरावृत्ति का संधि विच्छेद जब हम करते हैं तो 124 का मिलेगा आपको पुनः प्लस आवृत्ति, ध्यान दीजिएगा आवृत्ति नहीं आवृत्ति, पुनः प्लस आवृत्ति, 124 का फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 125 की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा शब्द कारक चिन्ह नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा और, यानी थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए हम क्वेश्चन नंबर 126 की ओर बढ़ते हैं। पुस्तक का चयन किसके आधार पर होना चाहिए? तो आयु वर्ग के आधार पर होना चाहिए, ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 127, छोटे बच्चों की पुस्तक का विषय मुख्य रूप से क्या होना चाहिए? तो इसमें ध्यान दीजिएगा कि 127 का सेकंड जो दैनिक जीवन से उनके जुड़ी हो, जैसे आप देखते हो छोटे बच्चों की पुस्तकों में स्वास्थ्य को देख के, भोजन को देख के, हाथ धोना या कपड़े साफ रखना, इन सबसे ओरिएंटेड बनाई जाती है जो उनके दैनिक जीवन का एक हिस्सा होता है। क्वेश्चन नंबर 28 की बात करेंगे, बच्चों को कैसे शब्द दोहराना अच्छे लगता है, जो मज़ेदार शब्द होते हैं, तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा थर्ड। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 129 से 135 पैराग्राफ के बेस पे हम आंसर को सॉल्व करेंगे। चलिए हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 129 से। इसमें पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा शब्द समूह से भिन्न है? तो ध्यान दीजिएगा पुराने वृक्ष, धूसल वृक्ष और लंबी दरारें, ये तीनों ही विशेषता बता रही है, जबकि चिनार का वृक्ष एक संज्ञा का काम करेगा, इसलिए यहाँ पे 129 का थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 130 है, चिनार की लकड़ी कैसी होती है? सफ़ेद होती है, सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 131 है, अतः कीमती फर्नीचर आदि इससे नहीं बनाए जाते, तो वाक्य में विशेषण क्या है? तो ध्यान दीजिएगा इसमें जो है कि कीमती जो कि फर्नीचर संज्ञा है और उससे पहले कीमती जो है कि इसकी प्राइस जो इंडिकेट कर रहा है वो आपका विशेषण हो जाएगा, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? फोर ऑप्शन हो जाएगा सही। चलिए हम क्वेश्चन नंबर 132 देख लेते हैं। भिन्न समूह की पहचान करनी है यहाँ पे, तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, पतली और दुबली।
चलिए क्वेश्चन नंबर 133 की हम बात कर लेते हैं। इनमें से चिनार की लकड़ी का कौन सा गुण नहीं होता है? तो आसानी से कट जाती है, ये इसकी विशेषता नहीं होती। चौथा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस के बाद देखेंगे, चिनार का जो तना होता है वो खुरदुरा होता है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखते हैं, चिनार वृक्ष अपनी छाल का रंग कब बदलता है? तो सामान्यतः सर्दी में, यानी कि सर्दी में जो है कि अपना बदल लेता है। क्वेश्चन नंबर 136 की हम बात करते हैं, प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने की सबसे पहली शर्त क्या होगी? तो देखिए इसमें अब यहाँ पे डिपेंड करेगा निवेश समृद्धि, संप्रेषण का वातावरण या बाल साहित्यकारों का साहित्य, चार्ट, पोस्टर से सुसज्जित कक्षा या सरल पाठ्य पुस्तक। तो भाषा सीखने सिखाने की अगर सबसे पहली शर्त होनी चाहिए कि निवेश समृद्ध संप्रेषण का वातावरण, यानी कि कम्युनिकेशन के लिए एक बहुत ही अच्छा एटमॉस्फेयर होना चाहिए। 137 की बात करें, पहली और दूसरी कक्षा में अनेक बच्चे हिंदी भाषा सीखते समय अपनी मातृभाषा का प्रयोग करते हैं, तो ये अस्वीकार्य, वैध, बहुत गलत, स्वीकार्य, तो ये सही माना जाएगा, फोर्थ ऑप्शन सही, क्योंकि एनसीएफ में, एनसीएफ 2005 में खुद ही जो है कि तीन भाषा के फॉर्मूले की बात की गई है, जिसमें पहली भाषा मातृभाषा के रूप में स्वीकार की जाती है, तो 137 का फोर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 138 की बात करेंगे, रूपा कक्षा चौथी कक्षा को पढ़ाती है, उन्होंने गुजराती लोक कथा मुफ्त ही मुफ्त पढ़ाने के बाद बच्चों से पूछा कि उनकी भाषा के अंदर के लिए किन शब्दों का प्रयोग, उनकी भाषा में अंदर के आदर के लिए, सॉरी आदर के लिए किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जैसे गुजराती भाषा में भाई बेन का प्रयोग किया जाता है। तो रूपा का क्या उद्देश्य है इस प्रश्न को या इस कविता को पढ़ाने का? तो सही जवाब हो जाएगा कि बहुभाषिकता को संबोधित करना। क्या कह रहा है? बहुभाषिकता, यानी कि मल्टीलिंगुअलिज्म, मल्टीलिंगुअलिज्म जो है कि इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं 139 पर। क्वेश्चन नंबर हमारा 139 है, प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सर्वाधिक उचित है? तो देखिए 139 में बच्चों को केवल भाषा की पाठ्यपुस्तक दी जाए, ये गलत हो जाएगा केवल के आधार पे। सभी बच्चों की प्रगति समान रूप से ही होनी चाहिए, ये भी गलत, क्योंकि इंडिविजुअल डिफरेंसेस जो वैयक्तिक भिन्नता का सिद्धांत होता है ये उसके अपोजिट हो जाएगा, क्योंकि सभी लोगों की प्रगति समान रूप से नहीं हो सकती। तो पहला और दूसरा गलत हो जाएगा। बच्चों को विभिन्न प्रकार का बाल साहित्य पढ़ने का अवसर दिया जाए या बच्चों को क्रम से भाषा कौशल सिखाए जाने चाहिए। तो देखिए यहाँ पे दोनों ही ऑप्शन सही हो सकते हैं, लेकिन अगर हमारी बात हो Glance Academy के द्वारा तो फोर्थ ऑप्शन को ज़्यादा सही माना जाएगा और थर्ड ऑप्शन भी हो सकता है इसका आयोग दे सकता है। तो थर्ड और फोर्थ में इसमें थोड़ा सा डाउट बना हुआ है। क्वेश्चन नंबर 140 की बात करते हैं हम लोग। बच्चों के भाषा विकास के लिए ज़रूरी है बच्चों को क्या आना चाहिए? तो इसका सही होना चाहिए कि भाषा के प्रयोग के अवसर लगातार उनको मिलते रहने चाहिए। अगर वो भाषा का प्रयोग नहीं कर पाएंगे, लगातार वो उस भाषा में नहीं बोलेंगे। जैसे अगर हमें अंग्रेजी सीखनी होती है तो कहा जाता है ना, अंग्रेजी का माहौल अगर आसपास होगा, लगातार आप इंग्लिश बोलते रहेंगे तो आप सीख जाएंगे। तो इसीलिए भाषा विकास के लिए भाषा प्रयोग का अवसर देना जरूरी है। 140 का 1।
क्वेश्चन नंबर 141 की बात करते हैं। माया अक्सर शब्दों को लिखते समय अक्षरों को छोटा बड़ा लिखती है या उनके बीच समान दूरी नहीं रख पाती है, तो माया किस कारण से ऐसा करती है? तो लिखने की जो समस्या होती है वो डिसग्राफिया कहलाती है, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 142, भाषा अर्जन क्षमता सिद्धांत किससे संबंधित है? तो देखिए यहाँ पे भाषा अर्जन क्षमता की बात हो रही है, तो यहाँ पे चॉम्स्की जो है कि सबसे फेमस है। 143 की बात करेंगे, बच्चों की लेखन क्षमता का आकलन करने की दृष्टि से कौन सा प्रश्न सर्वाधिक बेहतर है? तो अब ध्यान किए, बहादुर बित्तो कहानी का अंत बदल कर लिखिए, या बहादुर बित्तो में संज्ञा शब्द चुनिए, बहादुर बित्तो कहानी को शीर्षक दीजिए, या बहादुर बित्तो शीर्षक कहानी लिखिए। तो इसका सही जवाब हो जाएगा एक ऑप्शन किसका, 143 का, बहादुर बित्तो कहानी का अंत बदल कर लिखने का प्रयास कीजिए। क्वेश्चन नंबर 144 है, पोर्टफोलियो किसमें मदद करता है? तो क्रमिक प्रगति का आकलन करने में। देखिए समस्त जानकारी नहीं बल्कि क्रमिक, एक सीक्वेंस वाइज जो है कि जिसमें हम फॉर्मेटिव असेसमेंट करते हैं फिर समेटिव असेसमेंट करते हैं, तो इससे हम क्रमिक रूप से प्रगति पहचानते हैं बच्चे की कि प्रत्येक महीने प्रत्येक दो महीने पे बच्चे ने क्या सीखा। हम नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 45 पर, भाषा का मनुष्य की स्पेस और मनुष्य के स्पेस के साथ गहरा संबंध होता है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा आपका सेकंड ऑप्शन, अस्मिता और विचार। भाषा का मनुष्य की अस्मिता और मनुष्य के विचार के साथ गहरा संबंध होता है। क्वेश्चन नंबर 146 की बात करें, ज़्यादातर बच्चे स्कूल की शिक्षा की शुरुआत से पहले ही भाषा की स्पेस और स्पेस को आत्मसात कर पूर्ण भाषिक क्षमता रखते हैं। तो यहाँ देखिए पूर्ण भाषिक क्षमता की बात कर रहे हैं तो जो बच्चे सामान्यतः स्कूल आते हैं लेकिन उससे पहले ही वो चुनौतियों और प्रचलनों को आत्मसात करके ही आते हैं, चुनौतियों और प्रचलनों को। तो 146 का हो जाएगा 2। क्वेश्चन नंबर 147 की बात करते हैं, प्राथमिक स्तर पर पढ़ाने वाली सुनीता अपनी कक्षा के बच्चों को प्रतिदिन एक कहानी पढ़ाकर पढ़कर सुनाती है और उस पर चर्चा करती है। आप इस कक्षा के बारे में क्या कहेंगे? यानी वो रोज़ एक कहानी पढ़ती है और उस पर चर्चा करती है, तो वो ऐसा क्यों करती है? तो 147 का सही जवाब हो जाएगा बी, पढ़ने और मौखिक अभिव्यक्ति का विकास हो रहा है इससे बच्चों का। चलिए क्वेश्चन नंबर हम 148 पर चलते हैं। पढ़ने की कुशलता में सर्वाधिक क्या महत्वपूर्ण है? तो सिंपल सी चीज़ है कि जब बच्चे अर्थ निर्माण करने में सफल हो सकेंगे तभी पढ़ने की कुशलता इंपॉर्टेंट मानी जाएगी। 148 का फर्स्ट। 149 की बात करते हैं अगर हम, संयुक्त परिवारों में बच्चों का भाषा विकास अपेक्षाकृत बेहतर होता है, क्योंकि देखिए बच्चे जो है कि बड़ों का तो अनुकरण करते हैं, लेकिन जहाँ संयुक्त परिवार होता है वहाँ पे सामान्यतः बच्चे आपस में अपने हमजोल जो होते हैं, अपनी हम उम्र के बच्चों के साथ, साथ ही साथ अपने गार्जियन, अपने रिलेटिव्स के साथ अंतःक्रिया करते हैं। इसलिए 149 का सेकंड ज़्यादा सही हो जाएगा।
लास्ट क्वेश्चन है आपका 150, भाषा के माध्यम से बच्चों का ज्ञान क्षेत्र भी विस्तृत होता है जिसमें सर्वाधिक योगदान है किसका? तो देखिए 150 का तो हो जाएगा बाल साहित्य की पुस्तकों का। ठीक है, देखिए विभिन्न प्रकार की अगर हम सांस्कृतिक गतिविधियों का कहें तो बच्चों में जो है कि भाषा के लिए जो है कि सांस्कृतिक जो है कि विभिन्न प्रकार का कल्चर नहीं बल्कि बाल साहित्य जो होती है भाषा से संबंधित, उसका जो है कि सबसे महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो ये था आपके सामने लैंग्वेज 2 के अंतर्गत हमने हिंदी की बात की है और अब हम जल्दी ही आपके लिए लैंग्वेज फर्स्ट में इंग्लिश और लैंग्वेज सेकंड में भी इंग्लिश लेकर प्रस्तुत होने वाले हैं। और इसी तरीके के अपडेट्स और यूपी टेट की तैयारी करने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए इसी के साथ विदा लेते हैं। जय हिंद।